आप सभी दर्शकों का स्वागत है इस नई वीडियो में, जहां हम बात करेंगे आज टाटा कंज्यूमर के बारे में। क्या इसका भविष्य होगा, इसको कैसे ठीक कर रहेंगे आगे के लिए, और अब क्वार्टर वन का रिजल्ट आ चुका है तो इसके बाद इसकी क्या संभावनाएं बन रही हैं, हम फंडामेंटल एनालिसिस करेंगे और उसके बाद में हम लोग बताएंगे कि क्या भविष्य है इसके ट्रेडिंग के बेसिस पर, टेक्निकल पैरामीटर पर कितना ऊपर तक जा सकता है और कहां पर आपको खरीद करनी चाहिए, ये सब इस चैनल पर। चलिए समझते हैं हम। सबसे पहले अगर आप बात करें टाटा कंज्यूमर की तो इनके पास वेरियस एक्टिविटीज है। जैसे आप समझे हैं, टी तो इनकी एक्सपर्ट है ही टाटा टी के रेफरेंस में, टेटली के ब्रांड भी इनको विदेशों में बहुत प्रसिद्ध होते हैं, Tata salt, food, water, everything comes together. और एडवांटेज क्या होता है कि इन लोगों का आपस के ग्रुप में काफी डिस्काउंट चलता है। तो अगर आप किसी भी टाटा ग्रुप की कंपनी में हैं तो आपको दूसरी कंपनी को ये प्रोडक्ट सेल करेंगे और उनको डिस्काउंट मिलेगा। तो फॉर एग्जाम्पल अगर आप टाटा स्टील में काम करते हैं तो वहां पर अगर पानी की जरूरत है तो पानी टाटा वाटर से ही प्रोवाइड किया जाएगा। अगर वहां पे चाय जल रही है तो सारी की सारी वहीं पे टाटा टी की ही जाएगी। तो ये सबसे बहुत सिनर्जी होती है इनके ग्रुप के एनवायरनमेंट में, जिससे इनकी सेल्स को काफी फायदा मिलता है। At the end of the day consumer product तो सबको चाहिए होते हैं, तो जितना ज्यादा बेस बनेगा उतना अच्छा है। तो इनकी ग्रुप एम्प्लॉइज बहुत अच्छे हैं, आप ये बिजनेस मॉडल समझिए, ये आपको अन्य चैनल पर नहीं पता लगेगा इस बात का। और इनके साथ में एडवांटेज ये भी रहता है कि अगर कोई भी इनकी आउटिंग और एक्टिविटी हो रही है तो उसमें भी ये लोग गिफ्ट पैक की तरह से करके देते हैं अपने दोस्तों को, अपने फ्रेंड्स को। अगर हम आज की एक्टिविटी की बात करें, रिजल्ट के बाद देखिए क्या हुआ है, वो हम समीक्षा करेंगे डिटेल में। पर at the end of the day भाव भगवान होता है, चार सौ सैंतालीस रुपए पर वो नेगेटिव क्लोज हुआ है आज रिजल्ट के बाद में। पर अगर आप देखें तो इसका ये क्लोज टू 52 वीक हाई है, इसका 52 वीक हाई है जो 471 है और ये बंद हुआ है 447 पर। इसका लो जो था 214 का था। तो इससे हमें क्या पता लगता है, और इसकी डिलीवरी जो होती है वो करीब करीब 35% के आसपास डिलीवरी होती है ऑन एवरेज। तो वो भी अच्छा साइन है इसका, ऐसा नहीं है कि ऑपरेटर्स गेम खेल रहे हैं इसमें, डिलीवरी के बेसिस पर काम होता है इसमें। अब अगर हम बात करें टाटा कंज्यूमर के बारे में, इसकी मार्केट कैप जो है इकतालीस हजार करोड़ की है, काफी हेल्दी मार्केट कैपिटलाइजेशन है। एक मार्केट लॉट है, चाहे तो आप सिर्फ एक शेयर खरीद सकते हैं। और इसमें एडवांटेज आपको मिलेगा कि ये डिविडेंड देते हैं। डिविडेंड यील्ड थोड़ी कम है क्योंकि इसका प्राइस फेस वैल्यू एक रुपए है और जिसका प्राइस चल रहा है वो चार सौ सैंतालीस चल रहा है, पर डिविडेंड टाटा ग्रुप की कंपनीज में हमेशा मिलता है। परसेंटेज यील्ड थोड़ी कम रहती है पर मिलता जरूर है। अब अगर हम बात करें इनके सेल्स फिगर की, थोड़ा जरा मुआयना कर लिया जाए तो इनकी मार्च में सेल्स फिगर थी 2400 की, जहां स्ट्रीट को उम्मीद थी कि सेल्स फिगर कम हो जाएगी, पर उनका रिजल्ट अच्छा आया है, 2700 के आसपास उनकी सेल्स फिगर है। वहीं उनका एक्सपेंसेस जो है वो उन्होंने कंट्रोल किए हैं, कम हुआ है, 2400 करोड़ की बजाय 2200 करोड़ का एक्सपेंस है। तो इससे फायदा क्या हुआ है, इससे नेट प्रॉफिट उनका इंक्रीज हो गया है। जहां पर वो लॉस था पिछले बार 50 करोड़ का, यहां पर 389 करोड़ का उनको प्रॉफिट हो गया है, जो कि पिछले पांच क्वार्टर में सबसे ज्यादा है।
तो बहुत अच्छा रिजल्ट है उसके रेफरेंस में देखा जाए, पर स्टॉक मार्केट पिछले रिजल्ट को ज्यादा तवज्जो नहीं देता है, आगे क्या होगा उसके ऊपर डिपेंड करता है। तो हम आगे बताते हैं आगे क्या होगा इसका। आपको शायद पता हो, एन चंद्रा जो कि चेयरमैन ऑफ टाटा सन्स हैं, पहले ये इनकी subsidiary company TCS Tata consultant services के सीईओ और एमडी थे, और वहां पे भी उन्होंने बड़ी धूम मचाई थी। अपना हर बिजनेस सेगमेंट को छोटा-छोटा ग्रुप में डिवाइड किया और वहां से उन्होंने सर्जरी निकाली और उसके बाद में ग्रोथ दिखाई वहां पे। तो बहुत अच्छा काम किया उन्होंने उसमें। अब वही स्ट्रेटजी ये लोग टाटा की दूसरी कंपनीज में लगा रहे हैं। तो उन्होंने क्या किया है कि इसके लिए उन्होंने इफेक्टिवली अपना बिजनेस यूनिट को थोड़ा-थोड़ा यूनिट्स में डिवाइड कर दिया है और कहीं पे जहां पे अपॉर्चुनिटी थी ज्वाइन करके बड़ा ग्रुप बनाने की, वो भी उन्होंने कर दिया। जैसे टाटा टी छोटे छोटे ग्रुप थे, उन सबको कंबाइन करके उन्होंने कंज्यूमर को टाटा कंज्यूमर बना दिया है। तो इससे इनका एडवांटेज क्या मिल रहा है कि टाटा का जो टर्नओवर होता है कंबाइंड कंज्यूमर बिजनेस से वो बढ़ जाएगा। अभी यहाँ पे 9000 करोड़ है तो उससे और ज्यादा हो जाएगा। अगर यहाँ पर देखे जाए इनका कितने डिफरेंट डिफरेंट एंटिटी थे, करीब एक हजार एक सौ चौवन डिफरेंट एंटिटी थे, तो उनसे उनको मर्ज करने के बाद में काफी अच्छा बेनिफिट मिलेगा, सिनर्जी होगी सिस्टम में, एनर्जाइज करेंगे एक दूसरे को और ग्रोथ अपॉर्चुनिटी मिलेगी। और यहाँ पे सबसे लास्ट जो आपके लिए इंफॉर्मेशन है, उन्होंने 58,000 valuation of business carved out of Tata Chemicals. तो जो डिफरेंट डिफरेंट सेगमेंट्स हैं उनके थ्रू ये करते कैसे हैं कि आप नया प्रोडक्ट बनेगा तो आपके दूसरे सेगमेंट में चला जाएगा। यही टाटा ग्रुप की एक सबसे अच्छी खासियत रहती है। और दूसरा, ये फिलेंथ्रोपी में बहुत ज्यादा विश्वास करते हैं। अगर हम आपको एक इंसिडेंट बताएं, जब मुंबई में टेररिस्ट अटैक हुआ था ताज पर, तो उनका ऑपरेशंस पूरा तहस नहस हो गया था और कोई कस्टमर नहीं आ रहा था एक पर्टिकुलर सेगमेंट में पिछले अगले तीन सालों तक के लिए। पूरा होटल बंद नहीं हुआ था, कुछ सेगमेंट पर उन्होंने कंटिन्यूअसली अपने एम्प्लॉयज को सैलरी दी, उनके बच्चों की पढ़ाई का खर्च कराया, उनके मेडिकल एक्सपेंस कराए। तो ये बहुत ही अच्छी फंडामेंटल अच्छा ग्रुप है, फंडामेंटल अच्छी ऑर्गेनाइजेशन है, जिसके चलते हुए एम्प्लॉय एक बार इसमें आ जाता है तो फिर अपनी जी जान लगा देता है, उसको एम्प्लॉय नहीं छोड़ना चाहता है इस, इस कंपनी को। तो इस वजह से इनको इनोवेशन और ग्रोथ में बहुत अपॉर्चुनिटी मिलती है। अब अगर हम बात करें इसके और फंडामेंटल वैल्यूएशन की, तो अगर यहाँ पर प्रमोटर स्टेक की बात की जाए तो प्रमोटर स्टेक 34% है और करीब 2% उन्होंने प्लस किया है। जनरली टाटा ग्रुप में प्लस नहीं करते हैं, पर यहाँ पर हो सकता है उनको कैश की कोई जरूरत है तो उन्होंने दो, दो दशमलव सात प्रतिशत प्लस किया हुआ है। हो सकता है बहुत जल्दी इसको रिकवर भी कर लेंगे। एफआईआई की होल्डिंग करीब 19% है और डीआई की होल्डिंग करीब 27% है। वहां पर अदर्स की होल्डिंग करीब 20% के आसपास है। तो मिक्स बैलेंस है, प्रमोटर का थोड़ा कम स्टेक है इसमें, पर ओवरऑल देखा जाए तो अच्छा हेल्दी हैंड है रिटेलर के पास भी करीब 20 परसेंट का होल्डिंग है इसमें। दोस्तों, अगर इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है, वीडियो में कुछ भी क्वेश्चन है तो आप प्लीज कमेंट बॉक्स में डालिए और प्लीज लाइक बटन जरूर दबाइएगा। अब जरा हम चलकर इनकी वेबसाइट को देखते हैं और पता लगाएंगे कि क्या हो रहा है इनकी साइट पर, क्या काम कर रहे हैं ये। उससे पहले हम जरा एक बार लॉन्ग टर्म का चार्ट देख लें। तो ये होती है वेल्थ क्रिएशन की कहानी। अगर आप देखें इस स्टॉक ने लॉन्ग टर्म में बहुत अच्छी वेल्थ क्रिएट की है। आपको जरा जूम आउट करके दिखाते हैं यहाँ पर, तो आप देखेंगे तो ये स्टॉक कभी एक सौ दो रुपए से चलना शुरू हुआ, एक सौ पांच रुपए से चलना शुरू हुआ। इसके बाद ये हाई बनाया इसने तीन सौ पचास का, फिर एक रिएक्शन आया, नीचे गया थोड़ा सा, रिट्रेस हुआ, फिर ऊपर गया, फिर नया हाई बनाया तीन सौ साठ का। फिर कोविड के चलते हुए सब नीचे आए थे पर उसने बार को नहीं तोड़ा और उसके बाद में अब अपना नया हाई बना रहा है। तो मोमेंटम बहुत अच्छा है स्टॉक में, फ्यूचर ग्रोथ के लिए बहुत अच्छा है। अगर आपको यूज करना है तो अपने लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो के लिए इसको बना के रखना है, पर किस लेवल पर प्राइस करना है वो हम आपको आगे बताते हैं। अब अगर हम आगे चलकर देखें इनकी वेबसाइट पर, तो इनकी वेबसाइट का सिंपल कंसेप्ट है कि जो भी आपको अच्छा लगे, डिफरेंट डिफरेंट ब्रांड्स इन्होंने सब मर्ज करके टुगेदर कर दिए हैं और ये लोग सिर्फ इंडिया में नहीं बल्कि पूरे संसार में इनकी डिलीवरी होती है। चाहे आप एशिया की बात करें, चाहे आप अफ्रीका की बात करें, चाहे यूएस की बात करें, यूरोप, ऑस्ट्रेलिया, मिडिल ईस्ट, सब जगह पर इनकी, और यूके, सब जगह पर इनकी अवेलेबल है। और टी का ज़्यादा कंजम्पशन आपका यूके में बहुत होता है, यूरोप में बहुत होता है, यूएस में कॉफ़ी का ज़्यादा चलन है। तो जिस देश में जैसी ज़रूरत है उसके बेसिस पर ये लोग अपना प्रिविलेजेस प्रोवाइड करते हैं। इसके अलावा इनकी और भी काफ़ी अच्छी खबरें हैं जो हम आपको अभी बताते हैं। तो अगर आप देखें इनकी वेबसाइट पर, तो जो इनके सस्टेनेबिलिटी मॉडल है, ये हमेशा ध्यान रखेंगे कि किसी तरह से ये प्रैक्टिस करें कि इनकी जो जड़ें हैं उसको हमेशा बना के रखें। टाटा के प्रिंसिपल हैं हमेशा क्लाइमेट चेंज पर ध्यान देना, वाटर मैनेजमेंट करना, वेस्ट को कंट्रोल करना और कम्युनिटी को डेवलप करना। इनके एम्प्लॉयज का मैंडेटरी होता है कि कुछ परसेंटेज आवर्स उनको सी एस आर एक्टिविटी में जाना होता है, बच्चों को पढ़ाना, बच्चों को काम कराना, सिखाना, कुछ नई टेक्निकल स्किल सिखाना। अगर कोई टाटा टीसीएस में है फॉर एग्जांपल तो कंप्यूटर स्किल सिखाएंगे, कोई टाटा स्टील में है तो उनको ऑन जॉब ट्रेनिंग पे बुलाते हैं कुछ टाइम के लिए, ताकि जो नए युवा हैं उनको समझ में आए कैसे स्टील प्रोडक्शन होती है। तो ये सब बहुत अच्छी खबर है इनके लिए, बहुत अच्छा मॉडल है इनका। और अगर आप इन्वेस्टर की तरह से देख रहे हैं तो आपको ऐसी कंपनी में देखना है जो अपने एम्प्लॉय का भी ध्यान रखती है और अपने आसपास के एनवायरनमेंट और सोसाइटी का भी ध्यान रखती है। तो बहुत अच्छे टाटा ग्रुप के प्रिंसिपल्स हैं जो कि आपको हमेशा ध्यान रखने चाहिए जब आप कंपनी में इन्वेस्ट करते हैं। अब अगर हम जरा इसका फिबोनाची आर्च रिट्रेसमेंट देखें, फिबोनाची रिट्रेसमेंट से पता लगेगा कि कहाँ पे इसका पहला रेजिस्टेंस होगा। तो जो कोविड से पहले का इसका हाई है वो तो इसने तोड़ दिया, अभी यहाँ पर चार सौ के आसपास का था। जो अब अगला नेक्स्ट टारगेट है वो थर्टी एट परसेंटाइल अबव जो होता है वो है फोर हंड्रेड एटी टू के आसपास। तो अब ये अग्रिम होगा फोर हंड्रेड एटी टू के आसपास, और जब वो उसको क्रॉस कर देगा तो फिर वो सिक्सटी टू परसेंटाइल पे जाएगा जो कि फाइव हंड्रेड थर्टी के आसपास है। तो इसको चलते हुए आपको देखना है कि कहाँ पे आपको एंट्री करनी है। ये हम आपको आगे बताएंगे कि कहाँ पे इसकी एंट्री बहुत अच्छी बनती है। तो आगे चलकर देखते हैं हम इसको आगे। अगर हम डेली चार्ट पे देखें और इसका जरा इंडिकेटर से कुछ पता लगेगा कि क्या हो रहा है इस इंडिकेटर में, तो आपको जैसे पता है one of the favourite indicator जो होता है ट्रेडर्स का वो सुपर ट्रेंड होता है। सुपर ट्रेंड से इफेक्टिवली आपका पता लग जाएगा कि आप कहाँ पे जा रहे हैं, कैसा हो रहा है। सुपर ट्रेंड जीरोधा में फ्री अवेलेबल है, आप चाहें तो यूज कर सकते हैं। तो अगर देखें यहाँ पर तो इसने जब 325 326 का लेवल क्रॉस किया तो सुपर ट्रेंड ने बोलना शुरू किया डेली बेसिस पर अब आप खरीद सकते हैं। तो लॉन्ग टर्म की वैल्यू के लिए बहुत अच्छा आउटब्रेक दिया और उसके बाद से वो स्टेयर स्टॉक अभी तक अपस्टेयर्स चल रहा है और करीब 430 435 के आसपास चल रहा है। अगर किसी ने आज ट्रेड किया होगा मॉर्निंग में तो हो सकता है उनको लॉस रहे, हम डिटेल बात करेंगे जब हम इसका फर्दर चार्ट को देखेंगे। पर सुपर ट्रेंड के बेसिस, सुपर ट्रेंड के बेसिस पर ये अपवर्ड जर्नी बहुत माहिर तरह से काम कर रहा है। अब अगर वहीं हम बात करें आज निफ्टी और बैंक निफ्टी ने कैसा कारोबार किया, तो अगर देखेंगे आप तो निफ्टी की जो कारोबार हुई है वो बहुत ही रेंज बाउंड हुई थी शुरू में, अपवर्ड जर्नी की, थोड़ा ऊपर गया पर उसके बाद थोड़ा थकान होने लगा। हम लोगों ने अपनी इंट्राडे ट्रेड की खुद से और करीब सत्रह हजार का प्रॉफिट कमाया है। हमारे पेड कस्टमर है वो भी यूज करते हैं हमारी सर्विस को और उन्होंने भी काफी प्रॉफिट कमाया है। अगर आप हमारी पेड सर्विस में इंटरेस्टेड हैं तो हमें अपना इंटरेस्ट एक्सप्रेस कीजिए। हम फ्यूचर और ऑप्शन दोनों में काम करते हैं, निफ्टी और बैंक निफ्टी आपको सर्विस प्रोवाइड करेंगे और हैंड होल्ड करके आपको ट्रेडिंग करना सिखाएंगे। अगर आपको कोई क्वेश्चन है तो प्लीज कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आज की अगर आगे बात किया जाए <coughs> तो एक और पैरामीटर पर हम जरा इसका देखना सोचेंगे कहीं ये ओवर स्ट्रेस जोन में तो नहीं आ गया है। तो इसके लिए हम डिफरेंट डिफरेंट पैरामीटर यूज कर सकते हैं, आपको जो अच्छा लगे आप यूज कीजिए। हमारा दूसरा पैरामीटर जो होता है, कुछ लोग आरएसआई यूज करते हैं, वो भी अच्छा है। हम लोग बुलिंजर बैंड को ज्यादा देखते हैं, वो ग्रोथ भी बताता है साथ में और ओवर स्ट्रेच जोन भी बताता है। तो अब देखिए जब ये आज मार्केट गया होगा तो आप समझने की चीजों को सीखने की कोशिश कीजिए। यहाँ पे मार्केट रिजल्ट अच्छा था, कोई दिक्कत नहीं है, पर आप ये समझिए रिजल्ट जब आता है तो आपसे पहले कुछ लोगों के पास ऑलरेडी हाई लेवल व्यू हो जाता है। ये जो पांच दिनों की रैली हो रही है ये रिजल्ट से पहले की रैली है, कुछ लोगों के पास खबर होती है। तो उसके बाद में होता क्या है, जब रिजल्ट आया तो सब लोग उछल के उस स्टॉक को खरीदने लगेंगे, स्पेशली हम जैसे रिटेल लोग। और होगा क्या कि वो वहां ना ऊपर ना चढ़ के वो नीचे गिरने लगेगा। देखिए हुआ एग्जैक्टली सेम। अब इसके बाद होता क्या है कि हम लोग पेशेंस नहीं रखते हैं और हमारे फिर स्टॉप लॉस ट्रिगर हो जाता है। हम लोग एंट्री करने के लिए पेशेंस होना चाहिए। अगर हम इसमें चार्ट में देखें, अभी ये जो आपको बुलिंजर बैंड बता रहा है, मैं आपका बहुत आभारी हूं दोस्तों, आप हमारे चैनल पर आए हैं, पर आपको सिर्फ टिप देने की बजाय हम आपको सिखाएंगे भी यहाँ पर चैनल पे, तो आप हमारे चैनल पर जरूर सब्सक्राइब कीजिए। देखिए अब इसका जो व्यू बन रहा है बुलिंजर बैंड के बाहर निकल गया है कल ही उसने।
तो यहाँ से आपको क्या लग रहा है कि एकदम ऊपर कंटिन्यूसली कंटिन्यू ऊपर चलता जाएगा? नहीं, बुलिंजर बैंड ऐसा नहीं बोलता है, बोलता है कि यहाँ पे हम ओवर स्ट्रेस जोन में आ गए हैं, तो इसको रिट्रेस करना पड़ेगा, नीचे जाना पड़ेगा। तो जब ये सुबह खुला पॉजिटिव न्यूज के चलते हुए, लोगों ने सोचा कि हम बाय कर लें यहाँ पे क्योंकि रिजल्ट बहुत अच्छा है, पर वहां पे उनको लॉस लगा होगा। आप कमेंट में बताइएगा अगर आपने इंट्राडे में ट्रेड किया है इसमें तो प्लीज बताइएगा कि आपको नुकसान हुआ है कि फायदा हुआ है इसमें। तो इसको आपने शॉर्ट किया होता है यहाँ पर तो हो सकता है होता, पर आप शॉर्ट कैसे करते, क्योंकि आप इतना तो व्यू नहीं है कि मार्केट को क्या बनेगा, पर आपको पैरामीटर के बेसिस पर अपना काम करना है। आप यहाँ पे लॉन्ग नहीं जाना है। अगर आप यहाँ पे लॉन्ग गए तो आपको हो सकता है नुकसान होगा, क्योंकि लॉन्ग जाने में दिक्कत है, ये मीन से बहुत ज्यादा डाइवर्ट हो गया है, ओवर बॉट जोन में चला गया है। तो इसको पहले थोड़ा कूल ऑफ होने दीजिए, वापस इसके अंदर आएगा, तब मीन के आसपास आएगा, तब जाके आप कीजिए। सेम केस यहाँ पे आप देखिए, ये ओवरबॉट जोन में गया, यहां पर मत खरीदिए इसको, रिट्रेस होने दीजिए, यहां पे आया फिर खरीदना शुरू कीजिए। तो ये आपको अच्छी चीजें हैं जो हम सिखाने की कोशिश कर रहे हैं। अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा और एक कमेंट जरूर भेजिएगा अपनी तरफ से अगर आपको कुछ क्वेश्चन है तो। अब देखिए हम आपको बताते हैं 15 मिनट के चार्ट में हुआ क्या है एक्चुअली। तो जैसे खबर आई, रिजल्ट पॉजिटिव है, हो सकता है बहुत सारे लोग उसको शुरू में प्रॉफिट लेके निकल भी गए हो पहली बार, क्योंकि विक्स भी बनी है, ऊपर भी गया है, फिर नीचे भी आया है, तो हो सकता है कुछ लोगों को प्रॉफिट मिला हो, पर इन जनरल इतनी जल्दी हम लोग ट्रेडिंग नहीं कर पाते हैं। तो आपको देखना होता है स्टॉक, उसके बाद नीचे गया, नीचे गिरता गया, नीचे गिरता गया, और सारे दिन भर उसने फिर नीचे का ही व्यू बना के रखा। बाकी बाद के आखिर के 45 मिनट्स में थोड़ा अप मूव दिखाया, बट उसके अलावा सारे दिन इसने नेगेटिव व्यू बना के रखा है। <coughs> तो ये थोड़ा चैलेंज है इसके स्टॉक के रेफरेंस में। अब अगर हम आगे देखें, इसका लेवल किस पे आपको बाय करना है, आपको करंट मार्केट पे नहीं बाय करना है, जैसा हमने बताया 425 का आपका पहला रेंज है जहां पर आपको बाय करना है। दूसरा रेंज रहेगा 405 के आसपास का, यहाँ पे आपको दूसरा लॉट खरीदना है, और तीसरा लॉट जो होगा वो 395 का आपको यहाँ पे खरीदना है। तो स्टैगर्ड मैनर में खरीदिए ताकि आपको हमेशा एवरेज कॉस्ट कम रहे और आपके प्रॉफिट होने की ज्यादा चांसेस रहे। जैसा हमने टारगेट के लिए बताया, टारगेट का इसका हम आपको लॉन्ग टर्म का भी बता रहे हैं। ये लॉन्ग टर्म का स्टॉक हमारे रिकमेंडेशन में है, must have stock for your long term portfolio. इसमें आपको टारगेट रहेगा करीब करीब सात सौ रुपए का दो साल के अंदर। जी हाँ, अभी करीब 450 के आसपास, 440 के आसपास चल रहा है। इसका टारगेट हम 700 दे रहे हैं अगले आने वाले दो सालों के अंदर। मैं उम्मीद करता हूं आप यहां पर सीख भी रहे हैं और आप पैसे कमाने का भी मौका मिल रहा है। अगर कोई क्वेश्चन है तो प्लीज आप कमेंट बॉक्स में डालिएगा। आपका समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Please consult your financial advisor before investing and trading. Target हमने बात कर ली है और आपका समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मैं आशा करता हूं आपका दिन मंगलमय रहे। जय हिंद।